Hello everyone, welcome to Lucky Education. और आज हम डिस्कस करेंगे Bharatiya Kisan Union के बारे में, जिसको हम शॉर्ट में बोलते हैं BKU। Class 12th की political science chapter number 7 rise of popular movements. और ये हमारा लेक्चर नंबर 4 है। इससे पहले तीन लेक्चर मैं ऑलरेडी ला चुका हूँ। बुक हमारी कवर कर रहे हैं हम politics in India since independence. अब आप कहोगे सर आपने यहाँ पे Rakesh Tikait जी का फोटो क्यों लगा दिया? आप सब लोग जानते होंगे ये हैं Rakesh Tikait जी, हरियाणा से बिलोंग करते हैं, आप सब लोगों को पता है। और ये भाई आपने देखा होगा अभी आ, भारतीय सरकार ने कुछ समय पहले ही तीन फार्म लॉज लेकर आई थी। उन तीन फार्म लॉज के खिलाफ इन्होंने मूवमेंट किया था और फाइनली इनकी जीत हुई और सरकार ने उन फार्म लॉज को वापस ले लिया। ऐसे ही सेम टू सेम मतलब कहानी हुई थी नाइनटीन एटीज़ के टाइम पर। इनके फादर थे जिनका नाम था महेंद्र सिंह टिकैत, उन्होंने भी ऐसे ही मूवमेंट किए थे और उस समय भी सरकार को बहुत सारी बातें माननी पड़ी थी Bharatiya Kisan Union की। तो Bharatiya Kisan Union नाम से पता चल रहा है ये एक ऑर्गेनाइजेशन है। ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, किसका ऑर्गेनाइजेशन है? किसानों से संबंधित ऑर्गेनाइजेशन है। इस ऑर्गेनाइजेशन को 1978 में चौधरी चरण सिंह जी के अंडर में इसको बनाया गया था। बाद में इसको लीड, बहुत सारे लोग इसको क्या कर रहे हैं, लीड कर रहे हैं, तो ये ध्यान रखना है। तो this organisation is specially dedicated for the farmers, Indian farmers के लिए डेडिकेटेड है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जब किसान आंदोलन हुआ था अभी रिसेंटली, मैं ताज़ा ताज़ा की बात कर रहा हूँ जो अभी हुआ था 2020-21 में, तो यहाँ पर आपने देखा बहुत सारे किसानों ने प्रोटेस्ट किया था, सड़क जाम कर ली थी। तो अभी फेमस लीडर हो गए थे Rakesh Tikait जी, आपको सबको पता ही है किसानों के लीडर। तो इन्होंने विरोध किया था, बहुत सारे किसानों ने पंजाब, हरियाणा, इवन उत्तर प्रदेश, दिल्ली, इन किसानों ने पूरा विरोध किया था और फाइनली सरकार को झुकना पड़ा और सरकार ने तीन फार्म लॉज थे उनको वापस ले लिया, ठीक है। तो ये तो रहा प्रेजेंट का कॉन्टेक्स्ट। अब हम बात करते हैं अपने इसके बारे में, Bharatiya Kisan Union जो Class 12 की Political Science में दे रखा है। तो पहली बात तो Bharatiya Kisan Union की अगर हम बात करें तो उसको बनाया था चौधरी चरण सिंह जी ने, ठीक है। आपको कमेंट करके बताना है चौधरी चरण सिंह ने एक पॉलिटिकल Party बनाई थी, तो कौन सी पॉलिटिकल Party बनाई थी और उसके अध्यक्ष कौन है अभी, उस Party का नाम बताना है आपको, ठीक है। तो ये भारत के प्रधानमंत्री रहे थे, ध्यान रखना। चौधरी चरण सिंह जी किसान नेता के नाम से फेमस हैं, जाटों के नेता हैं, बहुत ज़्यादा फेमस हैं। और कब बना था ये Bharatiya Kisan Union? एक जुलाई 1978 को बना था। ये किसानों का एक ऑर्गेनाइजेशन है जो वेस्टर्न उत्तर प्रदेश, हरियाणा रीजन के आसपास के जो किसान हैं उसका एक मतलब एक प्रकार से ऑर्गेनाइजेशन है। और नाइनटीन एटीज़ के दौरान, ध्यान रखना, नाइनटीन एटीज़ के दौरान जो किसानों का जो आंदोलन हुआ था उसको लीड करने वाला था Bharatiya Kisan Union. और इस समय पर जब भारतीय किसानों के जब नाइनटीन एटीज़ में जब आंदोलन चल रहे थे तो उस समय पर आंदोलनों को लीड करने वाले व्यक्ति थे महेंद्र सिंह टिकैत। इन्हीं के बेटे हैं Rakesh Tikait, ये चीज़ आप ध्यान रखना। तो महेंद्र सिंह टिकैत जो थे नाइनटीन एटीज़ के दौरान किसानों के जो मूवमेंट चल रहे थे सरकार के खिलाफ, स्टेट की पॉलिसीज के खिलाफ जो मूवमेंट चल रहे थे, तो उसको मतलब लीड किया था महेंद्र सिंह टिकैत ने। सरकार ने कुछ ऐसी पॉलिसी लेकर आई थी जिससे किसानों को प्रॉब्लम हो रही थी, स्पेशली लिबरलाइजेशन वाली जो पॉलिसीज थी उनसे भी इनको दिक्कत हो रही थी, तो उनके खिलाफ ये एक आंदोलन चला था जिसको लीड कर रहे थे महेंद्र सिंह टिकैत जी, ठीक है। और ये जो ऑर्गेनाइजेशन है Bharatiya Kisan Union पॉलिटिक्स से हमें हमेशा अलग रहता है, कभी भी पॉलिटिकल Party के साथ अलाइन नहीं हुआ था।
एक प्रकार से नॉन पॉलिटिकल, सेकुलर और नॉन वायलेंट ऑर्गेनाइजेशन था, इसके बारे में याद रखना है, ठीक है। अब मूवमेंट की ग्रोथ के बारे में हम डिस्कस करेंगे, कैसे इसकी ग्रोथ हुई। तो जनवरी 1988 की बात है, लगभग बीस हज़ार फार्मर्स इकट्ठे होते हैं मेरठ उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश में एक शहर है दिल्ली के पास मेरठ, ठीक है, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश में पड़ता है। यहाँ पर बीस हज़ार फार्मर इकट्ठे होते हैं और ये प्रोटेस्ट करते हैं। किसके खिलाफ प्रोटेस्ट करते हैं? सरकार का डिसीजन था कि सरकार ने इलेक्ट्रिसिटी के रेट बढ़ा दिए थे, बिजली के दाम बढ़ा दिए थे, इसलिए मेरठ में बीस हज़ार फार्मर क्या करते हैं, प्रोटेस्ट करते हैं, ठीक है। और ये जो किसान है ये तीन वीक तक, लगभग तीन वीक तक डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर की जो ऑफिस है उसके सामने डेरा डाल देते हैं और वहीं पर बैठ जाते हैं जब तक इनकी डिमांड फुलफिल नहीं हुई थी। प्लस ये मूवमेंट था पूरा डिसिप्लिन एजिटेशन था। एजिटेशन का मतलब विरोध था, मतलब शांतिपूर्वक तरीके से किया गया था, कोई ज़्यादा उपद्रव नहीं किया गया था, बहुत ज़्यादा नुकसान किसी को नहीं पहुँचाया गया था। तो शांतिपूर्वक किसानों ने क्या किया था, प्रोटेस्ट किया था। साथ ही साथ में आसपास के जो गाँव थे उन्होंने भी इन किसानों के लिए फूड की सप्लाई और इन मेडिसिन की सप्लाई, सारी चीज़ों की व्यवस्था बर, बरकरार रखी थी। अब एक क्वेश्चन ऐसे भी बन सकता है कि Bharatiya Kisan Union ने क्या क्या डिमांड उठाई थी, या किसानों ने जब यहाँ पे मूवमेंट कर रहे थे तो किसानों की क्या क्या डिमांड थी। तो ये पाँच छः डिमांड आपको ढंग से याद रखनी है। कौन कौन सी डिमांड उठाई थी? तो नंबर एक, आपको पता है सरकार फसलों के लिए मिनिमम सपोर्ट प्राइस अनाउंस करती है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस, ठीक है। जब भी मतलब सोइंग सीजन होता है, रबी सीजन, खरीफ सीजन, तो सरकार पहले ही अनाउंस कर देती है कि भाई इस फसल को हम इतने रेट मिलेंगे। तो जो मिनिमम सपोर्ट सपोर्ट प्राइस होता है वो मार्केट प्राइस से हमेशा ज़्यादा होता है और उसको अनाउंस करती है सरकार। तो किसानों की डिमांड थी या Bharatiya Kisan Union की डिमांड थी कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो है शुगर केन और वीट, इसकी प्राइस को बढ़ाया जाए। पहली डिमांड तो ये थी। दूसरा, इंटर स्टेट जो मूवमेंट होता था फार्म प्रोड्यूस का, उसका रेस्ट्रिक्शन जो लगा रखी थी उसको हटाया जाए। मतलब दो स्टेट के बीच में फार्म प्रोड्यूस, फार्म किसानों का जो सामान एक जगह से एक स्टेट से दूसरे स्टेट में ले जा रहे हैं तो उस पर जो रेस्ट्रिक्शन लगा रखी थी उनको हटाया जाए। तीसरा, गारंटीड सप्लाई ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, मतलब ये मतलब किसानों को आश्वासन दिया जाए कि बिजली बराबर मिलती रहेगी, क्योंकि बिजली की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। आपको पता है वेस्टर्न उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, ये वाले रीजन जो है ग्रीन रेवोल्यूशन के बाद बहुत ज़्यादा डेवलप हुए थे और ग्रीन रेवोल्यूशन यहीं पर सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल हुई थी। तो पानी देने के लिए आपको पता है इलेक्ट्रिसिटी जो मतलब पंप होती है, इलेक्ट्रिकल ट्यूबवेल होती हैं, उनको मतलब बिजली चाहिए। तो ये डिमांड कर रहे थे कि बिजली की सप्लाई बराबर होनी चाहिए और वो भी रीजनेबल कॉस्ट पर, ज़्यादा कॉस्ट नहीं होनी चाहिए। साथ ही साथ में किसानों का जो लोन है उसको वेविंग ऑफ, वेविंग ऑफ का मतलब है किसानों के लोन को माफ़ किया जाए। साथ ही साथ में किसानों को गवर्नमेंट पेंशन मिलनी चाहिए, ठीक है, और फर्टिलाइजर पेस्टिसाइड्स हैं ये भी रीजनेबल कॉस्ट पर मिलने चाहिए। तो ये कुछ डिमांड थी जो मतलब Bharatiya Kisan Union क्या कर रहा था, रेज कर रहा था। इस मूवमेंट की अगर विशेषताओं की बात करें, करेक्टरिस्टिक्स की बात करें, तो इसने सरकार को मतलब बहुत कई तरीके से मतलब अपनी डिमांड्स को मनवाने के लिए सरकार को प्रेशराइज किया, कई जगह पे डिमॉन्स्ट्रेशंस किए, आ, कई जगह पे धरने दिए, जेल भरो आंदोलन भी ऐसे चला था इसमें, कई हज़ारों फार्मर्स ने इसमें मतलब पार्टिसिपेट किया था प्रोटेस्ट में, लाखों फार्मर्स उत्तर प्रदेश के, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश के कई सारे इलाकों से इसको प्रोटेस्ट को ज्वाइन करते हैं। तो बहुत बड़े लेवल पे ये मूवमेंट हुआ था, ऐसा छोटा मोटा मूवमेंट नहीं था, कई हज़ारों किसान इसमें मतलब भाग लेते हैं और ये मूवमेंट वाकई में सक्सेसफुल होता है। साथ ही साथ में ये जो मूवमेंट था, मोस्ट ऑफ द जो मतलब इस मूवमेंट के जो मेंबर थे, Bharatiya Kisan Union के जो मेंबर थे, वो किसी पर्टिकुलर कम्युनिटी से बिलोंग करते थे। स्पेशली जैसे अगर मैं बात करूं तो जाट कम्युनिटी से ज़्यादा बिलोंग करते थे। और ये जो ऑर्गेनाइजेशन था BKU, इन्होंने क्या किया, ट्रेडिशनल कास्ट पंचायत का भी सहारा लिया ताकि इन कम्युनिटी के लोगों को एक साथ लाया जा सके इकोनॉमिक इश्यूज को लेकर, ठीक है। BKU जो मूवमेंट था ये किस पर आधारित था, क्लैन नेटवर्क्स पर आधारित था। इसके मेंबर्स जो थे इनको लगातार फंडिंग मिलती रहती। क्लैन नेटवर्क का मतलब था इनको लगातार फंडिंग मिलती रहती थी, रिसोर्स मिलते रहते थे ताकि BKU BKU की जो एक्टिविटी है उनको कैरी आउट किया जा सके। इस मूवमेंट, ये जो मूवमेंट था आपको देखने को मिलेगा जो प्रॉस्परस स्टेट थे कंट्री के, वहाँ पे ज़्यादा एक्टिव था। प्रॉस्परस स्टेट उस समय जैसे बात करें हम पंजाब, ठीक है, उत्तर प्रदेश, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश, यहाँ पर मतलब ये ज़्यादा एक्टिव था। और साथ ही साथ में आपको देखने को मिलेगा इस ऑर्गेनाइजेशन के जो मेंबर्स थे वो जनरली कैश क्रॉप्स उगाते थे मार्केट के लिए, ठीक है, कैश क्रॉप्स उगाते थे और उनकी प्राइस राइज करने की ये क्या कर रहे थे, बात कर रहे थे। और फाइनली अगर हम कंक्लूजन देखें तो इस मूवमेंट की जो ज़्यादातर डिमांड थी, ये जो मूवमेंट चल रहा था किसानों का, ज़्यादातर डिमांड को सरकार ने एक्सेप्ट कर लिया था। तो इतना आपको लिखना है। अगर तीन नंबर का क्वेश्चन आए तो थोड़ा थोड़ा इन सब के बारे में लिख देना। दो नंबर का क्वेश्चन आए डिमांड कौन कौन सी थी, तो डिमांड यहाँ पे लिख देना। ऐसे आए कि write a short note on Bharatiya Kisan Union, तो यहाँ पे इतना लिख देना Bharatiya Kisan Union पर, मतलब ये शॉर्ट नोट लिख जाएगा। पूरा आए तो पूरे में थोड़ा थोड़ा इन सब में से लिख सकते हो आप आंसर, ठीक है। तो आप कई तरीके से यहाँ पे क्वेश्चन बन सकते हैं और कई सारे आंसर्स आप आराम से ईजिली आप दे पाओगे। सो बस फिनिश करते हैं। Thank you, thank you so much. खुश रहो, मुस्कुराते रहो। जय हिंद, जय भारत।